फाइनल लुक में हमारा जो कॉलर है वो परफेक्ट फिटिंग के साथ है। हुक एंड आई हमने यहाँ पे लगा दी और जो बेल्ट हमने राउंड में कट की थी वो देखिए हल्की सी शेप में यहाँ पे आ रही है। और princess cut with belt lower chest के नीचे हमारी बेल्ट यहाँ पे आई है। साइड में हमारी कोई क्रीज नहीं है और स्लीव में भी हमारी कोई क्रीज नहीं है। ऐसे ही हम इसका हमने यहाँ पे टी शर्ट स्लीव्स का फर्मा यूज किया है। ऐसे ही हम बैक से भी देखेंगे इसका, तो ये बैक से हमने लेंथ कम की लेकिन फिर भी हमारी लेंथ बिल्कुल प्रॉपर है और यहाँ पे कोई क्रीज भी नहीं आ रही है प्रॉपर।
के साथ हमने इसकी स्टिचिंग कर दी है। स्टिचिंग करने के बाद ये ब्लाउज़ बहुत ही सुंदर हमारा फिटिंग के साथ आया है। उसके बाद अब हम इसकी करेंगे स्टिचिंग। स्टिचिंग से पहले आप कटिंग का वीडियो ध्यान से देख लें। तो बैक को हमने कट टू कट रख के कट कर दिया है और मेन फैब्रिक के ऊपर लाइक्रा पेस्ट किया है। लाइक्रा पेस्ट का शॉर्ट वीडियो आ गया है, आप वहाँ पे इसको चेक कर सकते हैं कि कैसे पेस्ट करना है। लाइनिंग को दो लाइन जितना यानी पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंचेस जितना हम बाहर की तरफ रखेंगे और इसको नीचे से स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। जब मैं इसको ऊपर से स्टिच करूंगी तब मैं दिखाऊंगी कि जो लाइनिंग नीचे की तरफ हमारी दिखाई देती है, अगर हम लाइनिंग को पॉइंट ट्वेंटी फाइव जितना बाहर रखेंगे तो ये नीचे की तरफ दिखाई नहीं देगी। उसके बाद यहाँ पे लगाएंगे हम छोटे-छोटे कट और नीचे से अपने अस्तर के ऊपर हम इसके किनारे के ऊपर सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको यहाँ पे अच्छे से प्रेस के साथ बिठाएंगे और नेक के ऊपर पूरा ऊपर तक हमें इसे मिलाना है और पहले अपने नेक को यहाँ पे ऐसे स्टिच करना है। पॉइंट ट्वेंटी फाइव तक हम यहाँ पे किनारे के ऊपर सिलाई लगाएंगे। शोल्डर को पैक करेंगे और आर्म होल को भी हमें साइड से पैक करना है और साइड से भी इसको, साइड फिटिंग से भी इसको हम पैक करेंगे। सेम प्रोसेस हमें दूसरी तरफ भी करना है और इसको फिर मैं यहाँ पे अच्छे से प्रेस करके दिखाऊंगी। तो ये देखिए जो लाइनिंग है वो हमारी दो लाइन जितनी अंदर की तरफ है और ये भी बाहर की तरफ दिखाई भी नहीं देगी। तो हमें ऐसे ही स्टिच करना है। उसके बाद हम नीचे से बेल्ट को कंप्लीट करेंगे। नीचे से हमें बेल्ट को पैक करना है, ऊपर से हम इसको लाइनिंग के साथ इनविजिबल स्टिच कर देंगे। तो यहाँ पे हम छोटे-छोटे कट देंगे और दूसरी बेल्ट के ऊपर अभी फोल्ड करने से पहले दूसरी बेल्ट के ऊपर भी हम यहाँ पे निशान लगाएंगे ताकि छोटी बड़ी बेल्ट हमारी ना हो। अभी हम इसके किनारे के ऊपर लगाएंगे यहाँ पे सिलाई और इसको ऊपर से भी हम पूरी बेल्ट को पैक कर देंगे। यहाँ से हम ऊपर से इसको पैक करेंगे। पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंचेस तक हम अपनी सिलाई लगाएंगे और फ्रंट से भी इसको पैक करके दोनों बेल्ट को अच्छे से प्रेस करके रखेंगे और फिनिशिंग के साथ इसको अच्छे से हम करेंगे प्रेस। तो ये देखिए फिनिशिंग से हमारी बेल्ट रेडी हो गई है। अभी हमें प्रिंसेस कट को जॉइंट करना है। तो यहाँ पे देखिए प्रिंसेस कट को हमें नीचे से स्टिच करना है और ये देखिए हमारी यहाँ पे जहाँ पे जॉइंट हो रहा है हमारा, हमें वहाँ से इसको अटैच करना है।
और हमें दोनों पार्ट में से किसी को भी नहीं खींचना है। और मार्जिन यहाँ पे मैंने मेन फैब्रिक के ऊपर हाफ हाफ इंच का मार्जिन मैंने सिलाई का ऐड कर लिया है, जहाँ पे हम प्रिंसेस कट में ऐड करते हैं। और उसके बाद ये प्रिंसेस कट बिल्कुल फिनिशिंग के साथ आ गया है, क्योंकि पैटर्न हमने प्रॉपर कट किया था, उसमें कोई मार्जिन नहीं रखा था हमने, तो लाइनिंग और मेन फैब्रिक में हमने मार्जिन रख के इसको कट किया है। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्लियर दिखाऊंगी कि मैंने इसको कैसे कट किया है, मार्जिन रख के हमने कहाँ से कट किया है। तो दोनों पार्ट हमने प्रिंसेस कट रेडी कर लिए हैं। सेम लाइनिंग को भी हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। उसके बाद नीचे से हम अपनी बेल्ट को अटैच करेंगे, अच्छे से प्रेस करना है पहले। अभी हमें देखिए यहाँ पे हम देखिए नीचे जहाँ से हमारी हाफ इंच बेल्ट अटैच होगी हमें वहाँ से मिला के रखना है और कॉर्नर हमारा थोड़ा सा बाहर की तरफ दिखाई दे रहा है, लेकिन जब हम इसको स्टिच करके मैं आपको फोल्ड करके दिखाऊंगी तो ये बिल्कुल प्रॉपर आएगा। जहाँ पे हमारी सिलाई लगी होगी तो ये वहाँ पे बिल्कुल प्रॉपर आएगा, ये कम या ज़्यादा नहीं रहेगा। तो यहाँ पे अभी हम लगाएंगे छोटे-छोटे कट, क्योंकि बेल्ट को हमने राउंड में कट किया और ये देखिए यहाँ पे बेल्ट पूरी कंप्लीट है, ये कॉर्नर है मेरा वो बाहर की तरफ है, तो इसलिए हमें वहाँ से अटैच करना है जहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे वहाँ पे हमारा हाफ इंच तक पूरा मैच होना चाहिए। और यहाँ पे लगाएंगे कट ताकि प्रिंसेस कट हमारा खिंचाव ना करे। उसके बाद लाइनिंग को नीचे रखेंगे और यहाँ पे जहाँ पे हमारी सिलाई लगी हुई है वहाँ पे सिलाई लगाएंगे और एंड तक इसको स्टिच कर देंगे। अभी हम लाइनिंग के ऊपर बिल्कुल किनारे के ऊपर सिलाई लगाएंगे। हमने इसको फोल्ड कर दिया है। अभी हम नीचे से करेंगे इसको प्रेस और बैक से भी ये देखिए फिनिशिंग के साथ कंप्लीट हो गया है। उसके बाद अपेक्स पॉइंट के साथ हम अपने कप्स को अटैच करेंगे। कप्स का हमने सेंटर कर दिया है और उसके बाद हम यहाँ पे जो हमारी सिलाई है प्रिंसेस कट वाली उसके ऊपर सिलाई लगाएंगे और इसको कंप्लीट करेंगे। कप हमारे अटैच हो गए। अगर आपको कप नहीं अटैच करने तो इस प्रोसेस को आपको स्किप करना है, अदरवाइज सेम कटिंग होगा और सेम स्टिचिंग होगा। उसके बाद देखिए कितनी फिनिशिंग से हमारा ये प्रिंसेस कट यहाँ पे बैठ गया है। अभी हम इसको करेंगे अच्छे से प्रेस, क्योंकि बेल्ट हमने अटैच किया था और साइडों से भी हम इसको पैक करेंगे। प्रेस करना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारे ब्लाउज में फिनिशिंग आएगी। हमने इसको प्रेस कर लिया है। प्रेस करने के बाद अभी हम इसको साइड से पैक करेंगे, जहाँ से भी ये हमारा ब्लाउज ओपन है तो हम ऐसे लाइनिंग को अच्छे से पकड़ेंगे और इसके बिल्कुल किनारे के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। जब तक हमारे दोनों पीस फ्रंट के दोनों पार्ट हमारे पैक नहीं होंगे तब तक हमें कहीं से भी इसको कट नहीं करना है। ऐसे ही हम साइडों से भी इसको पैक करेंगे। अच्छे से फैब्रिक को सेट करना है और इसको स्टिच करेंगे। फिर हम क्या करेंगे, दोनों पार्ट को हम यहाँ पे मिला के रखेंगे और ये जो लाइनिंग का एक्स्ट्रा फैब्रिक हमारा है उसको हम कट कर देंगे। कट करने के बाद ये जो ये वाला फैब्रिक भी हमने कट किया। अभी हम दोनों पार्ट को अच्छे से मिलाएंगे, कहीं से भी हमारा फैब्रिक छोटा या बड़ा नहीं होना चाहिए। अभी हम लगाएंगे यहाँ पे पिंस, नीचे भी हम पिन के साथ इनको अच्छे से चेक करेंगे। फ्रंट से भी हमें पिन लगानी है और यहाँ से भी हम इसको चेक करके अच्छे से पिन लगाएंगे। कहीं से भी हमारा ब्लाउज़ छोटा या बड़ा नहीं होना चाहिए। और जो अनइवन फैब्रिक हमारा दिखाई दे रहा है जहाँ पे भी हम उसको बराबर रख के इसको कट करेंगे। देखिए हमें अच्छे से इसको मैच करना है और पिन हमें अच्छे से इसको टक करना है पिन को। और अभी जहाँ पे एक्स्ट्रा फैब्रिक दिखाई दे रहा है उसको मैं करूँगी यहाँ पे कट, तभी जो है हमारे ब्लाउज़ में प्रॉपर फिटिंग और अच्छी फिनिशिंग आएगी अगर हम प्रोसेस के साथ इसको स्टिच करेंगे। अभी ये जो साइड में एक्स्ट्रा है इसको भी कट कर देंगे और फ्रंट से भी ये जो देखिए अनइवन लाइनिंग जो हमारी दिखाई दे रही है इसको भी हम कट कर देंगे। इसीलिए हमने दोनों पार्ट को ऊपर नीचे रखा है और अच्छे से इनको पिन के साथ टक किया है। और ये देखिए हमने दोनों को अच्छे से कट कर लिया है। अभी थोड़ा सा साइड से ये अनइवन दिख रहा है, हमने सारे पार्ट को कट कर दिया। और अभी हम सेंटर में हुक एंड आई देंगे। सबसे पहले शोल्डर को अटैच करेंगे। बैक पार्ट हमने रेडी कर दिया था और इसके बाद हम देखिए शोल्डर अपने यहाँ पे रखेंगे। तो शोल्डर मेरा यहाँ पे बिल्कुल बराबर आया है, जहाँ से हमने बैक पार्ट को हाफ इंच नीचे करके कट किया था। तो देखिए सिलाई के बिल्कुल किनारे के ऊपर ये बिल्कुल प्रॉपर आया है, कहीं से भी छोटा या बड़ा हमारा शोल्डर दिखाई नहीं दे रहा है। तो इसको हमने स्टिच किया। अभी हम यहाँ पे देखिए फिनिशिंग के साथ स्टिच हो गया। अभी यहाँ पे करेंगे हम इंटरलॉक। इंटरलॉक करने के बाद इसको पूरे को करेंगे अच्छे से प्रेस और प्रेस करने के बाद कॉलर कट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे एक straight double fold normal paper pasting मैंने लिया है। सबसे पहले हम एक स्ट्रेट निशान लगाएंगे। अगर आप नॉर्मल साइज़ कट कर रहे हैं तो आप थ्री इंच चौड़ा यहाँ पे अपना कॉलर बना सकते हैं। अगर उससे कम साइज़ का कट कर रहे हैं तो टू पॉइंट सेवेंटी फाइव, अगर इससे थोड़ा सा ज़्यादा फिटिंग का बना रहे हैं तो थ्री पॉइंट ट्वेंटी टू इंच चौड़ा आप कॉलर कट कर सकते हैं। यानी तीन ऑप्शन है आपके पास, आप तीनों में से जो आपका साइज़ है आप उसके अकॉर्डिंग कट करें। मैंने यहाँ पे तीन इंच का कॉलर लिया है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इस निशान को करेंगे स्ट्रेट। स्ट्रेट कट करने के बाद अभी जो हमारा ब्लाउज़ है हम उसको लेंगे और ब्लाउज़ का जो हमने बैक पार्ट अपना कट किया है हम उसके अकॉर्डिंग पहले यहाँ पे लगाएंगे एक स्ट्रेट निशान। देखिए ब्लाउज़ को हमें यहाँ पे डबल फोल्ड करके रखना है। डबल फोल्ड करने के बाद जो मेरा बैक पार्ट है उसको हम रखेंगे यहाँ पे और अच्छे से इसको सेट करके हमें रखना है। तो यहाँ पे हम ऑन फोल्ड साइड पे हम यहाँ पे अपने ब्लाउज़ को ऐसे रखेंगे और जहाँ तक मेरा बैक पार्ट आ रहा है हम वहाँ तक इसको निशान लगाएंगे। यानी यहाँ तक जो हमारा कॉलर कट होगा वो बिल्कुल स्ट्रेट कट होगा और उसके बाद लेंथ में इसको ज़्यादा खींचना नहीं है हमें, जहाँ तक हमें अपना कॉलर अटैच करना है वहाँ तक हम यहाँ पे निशान लगाएंगे। और यहाँ पे देखिए अच्छे से जो कॉलर है मेरा जहाँ तक एंड हो रहा है मेरे कॉलर का वो यहाँ तक आएगा। उसके बाद मुझे यहाँ से लेना है वन इंच एक्स्ट्रा नीचे की तरफ। वन इंच एक्स्ट्रा लेना फिक्स है, इससे ज़्यादा एक्स्ट्रा हम नहीं लेंगे तो हमारी शेप बिगड़ जाएगी। इस वाले निशान को करेंगे हम स्ट्रेट और जो हमारे कॉलर की लेंथ है वहाँ तक भी हम इसको स्ट्रेट करेंगे। और जहाँ ये देखिए इस वाले मार्क को भी हम कर देंगे यहाँ पे स्ट्रेट। और जो हमने कॉलर कट किया है, सबसे पहले ये जो स्ट्रेट किया है इसका हम सेंटर करेंगे। सेंटर पे लेंगे हम पॉइंट ट्वेंटी फाइव अंदर की तरफ शेप देने के लिए। ये पॉइंट ट्वेंटी फाइव हमने लिया, सॉरी सेवेंटी फाइव हमने लिया है। उसके बाद यहाँ पे एक क्रॉस लाइन ड्रॉ करेंगे। तो ये हमने क्रॉस लाइन ड्रॉ कर दी, लेकिन हमने जो वन इंच एक्स्ट्रा लिया है हम वो लेंगे, वो मैंने निशान नहीं लगाया था। तो हम इसके साथ यहाँ पे इसको क्रॉस लाइन ड्रॉ करेंगे। जो अंदर वाली क्रॉस लाइन है उसको हम रफ कर देंगे क्योंकि ये गलत है। और उसके बाद यहाँ पे हम शेप देना स्टार्ट करेंगे। ये जो हमने वन इंच एक्स बाद में निशान लगाया है इससे हम यहाँ पे शेप देंगे। ऐसे करके हमारी राउंड शेप आ जाएगी। उसके बाद कॉलर हमारा कंप्लीट हो गया है, थ्री इंच चौड़ा हमने कॉलर कट किया। उसके बाद हम इसको कट करेंगे और ध्यान रहे कि हमने कॉलर में कहीं पे भी मार्जिन ऐड नहीं किया है, तो हम फैब्रिक में मार्जिन ऐड करेंगे और इसको फैब्रिक के ऊपर पेस्ट करके मैं दिखाऊंगी आपको कि हमने कैसे पेस्ट किया है उसके ऊपर। उसके बाद हमारा कॉलर यहाँ पे कुछ इस टाइप से आएगा और ये बहुत सुंदर भी लगता है। शॉल कॉलर जब हम बनाएंगे, स्टिच करेंगे तो ये बहुत सुंदर फिटिंग के साथ आता है। उसके बाद कॉलर को हमने पेस्ट किया, हाफ हाफ इंच तक हमने साइडों में फैब्रिक को एक्स्ट्रा रखा है। सबसे पहले स्ट्रेट जो हमने कट किया है जहाँ पे, वहाँ पे हम इसको अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और हाफ हाफ इंच का मैंने मार्जिन ऐड कर दिया था फैब्रिक के अंदर। तो इसको हम एंड तक कट करें, सॉरी स्टिच करेंगे। उसके बाद सेम यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम कट करेंगे। सेम साइज़ का मैंने एक लाइनिंग का पीस भी कट किया है। तो यहाँ पे दोनों जो हम फैब्रिक कट करेंगे वो बायस कट करेंगे, क्योंकि जब हम कॉलर को फोल्ड करेंगे तो वो इजीली फोल्ड हो जाए। उसके बाद जो लाइनिंग हमने कट की है यहाँ पे, लाइनिंग को नीचे रखेंगे और जो हमारे कॉलर की राउंड शेप है वहाँ पे हम बिल्कुल इसके किनारे किनारे के ऊपर हमें सिलाई लगानी है और इसको एंड तक हमें करना है कंप्लीट। एंड तक कंप्लीट करने के बाद अभी एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसको कट नहीं करना, पहले हम राउंड शेप में कट लगाएंगे। कट लगाने के बाद ये जो मार्जिन है उसको हम लाइनिंग की तरफ रखेंगे और यहाँ पे इसके किनारे के ऊपर लगाएंगे हम सिलाई, ताकि जो हमारी लाइनिंग है वो बाहर की तरफ दिखाई ना दे और अच्छे से वो बैठ जाए।
उसके बाद इसको करेंगे हम एंड तक स्टिच और स्टिच करने के बाद अभी हम अपना ब्लाउज़ लेंगे। इसको हमें पहले अच्छे से प्रेस करना है, अच्छे से इसको बिठाना है और जो अनइवन फैब्रिक नीचे की तरफ रह जाएगा पॉइंट ट्वेंटी फाइव तक, पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंचेस तक हम मार्जिन के लिए फैब्रिक रखेंगे और एक्स्ट्रा को कट करेंगे। उसके बाद ब्लाउज़ को हमने सीधा रखा है और इसके ऊपर कॉलर को भी हमने सीधा ही रखा है। तो ब्लाउज़ के सेंटर में हमने कट लगाया और कॉलर के सेंटर में भी हमने कट लगाया। तो इसके सेंटर से हम इसको यहाँ पे देखिए ज्वाइंट करना स्टार्ट करेंगे और कॉलर को हमें ज़्यादा खींचना नहीं है, लूज़ रखना है क्योंकि बायस हमारा फैब्रिक है। तो हम इसको एंड तक यहाँ पे स्टिच करेंगे और स्टिच करने के बाद यहाँ पे जो हमारा कॉलर एक्स्ट्रा रह जाएगा उसको हमें अभी कट नहीं करना है और इसको हमें कब कट करना है वो उसको आपको ध्यान से देखना है। ऐसे ही हम दूसरी साइड से भी अपने कॉलर को यहाँ पे एंड तक स्टिच कर देंगे। तो ये हमने इसको एंड तक स्टिच कर दिया है। स्टिच करने के बाद अभी देखिए हम इसको बैक की तरफ ऐसे फोल्ड करेंगे और सेंटर से इसको स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। जो चुन्नट है उसको हमें ऐसे बनाना है ताकि हमारे कॉलर में कोई क्रीज ना आए और कॉलर को अच्छे से खींच के रखना है अब और इसके एंड पॉइंट तक हमें इसको स्टिच कर देना है। अभी कॉलर को भी कट नहीं करना है, जो एक्स्ट्रा है उसको कट नहीं करेंगे। तो अभी दूसरी तरफ से भी इसको स्टिच करेंगे। देखिए क्रीज को हमें इकट्ठा कर लेना है और इसको एंड तक हम कर देंगे यहाँ पे स्टिच। तो ये एंड पॉइंट हमारा यहाँ पे स्टिच हो गया। स्टिच करने के बाद अभी हम कॉलर को देखें यहाँ पे अच्छे से सेट करके रखेंगे। सेट करने के बाद अभी हम जो फ्रंट में हमारा कॉर्नर है यहाँ पे छोटे-छोटे स्टिच देंगे ताकि जो हमारा कॉलर है वो फोल्ड ही रहे, वो स्ट्रेट ना हो जाए। जब हम डालेंगे इसको तो ये फोल्ड ही रहे इजीली अच्छे से। तो अभी हम इसके किनारे के ऊपर इसको हल्का सा छोटा सा स्टिच देंगे। हमें यहाँ पे इसको ऐसे फोल्ड भी कर सकते हैं और ऐसे बाहर भी निकाल सकते हैं इसको, क्योंकि सेंटर में हुक एंड आई आएगी। और अभी यहाँ पे जो कॉलर जो शोल्डर के पास है वहाँ पे भी एक छोटा सा स्टिच लगाएंगे ताकि कॉलर हमारा ज़्यादा फोल्ड ना हो। और सेम दूसरी तरफ से भी हम इसको माप लेंगे ताकि दोनों साइड से हमारा कॉलर बराबर फोल्ड हो। ऐसे मैंने मेज़रमेंट ले लिया है इसका। और अभी मैं दूसरे कॉर्नर को भी ऐसे ही स्टिच करूंगी और नीचे तक इसको स्टिच कर दूंगी एंड पॉइंट। और यहाँ पे भी एक छोटा सा हमें स्टिच लगाना है शोल्डर के पास, तो ऐसे इसको चेक करेंगे अच्छे से और यहाँ पे भी इसका छोटा सा स्टिच लगा देंगे ताकि कॉलर हमारा फोल्ड ना हो। तो अभी हमने स्टिच लगा दिए हैं। अभी करेंगे हम अपने कॉलर को अच्छे से प्रेस।
प्रेस करने के बाद फिर इसका हम देखेंगे फाइनल लुक। तो कॉलर हमारा अच्छी फिनिशिंग के साथ यहाँ पे अटैच हो गया है। उसके बाद हम यहाँ पे सेंटर में हुक एंड I attach करेंगे। पहले इसको कर दिया है, देखिए हमने अच्छे से प्रेस। अभी जो एक्स्ट्रा है उसको हम ऐसे कट कर देंगे। दूसरी तरफ से भी हमें कॉलर को ऐसे ही कट करना है। उसके बाद हमें यहाँ पे हुक एंड आई की पट्टी लगानी है। तो देखिए दोनों तरफ से मेरा बराबर है। अभी हम करेंगे अपनी स्लीव्स को अटैच। स्लीव को अटैच करने के लिए सबसे पहले मैंने वन एंड हाफ इंचेस चौड़ी एक पट्टी कट की है। इस पट्टी को अटैच करने से हमारी फिनिशिंग ज़्यादा आती है। तो सबसे पहले हाफ इंच हम यहाँ से फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद इस पट्टी को अपनी स्लीव्स में अटैच करेंगे और अटैच करने के बाद कॉर्नर के ऊपर लगाएंगे, सॉरी किनारे के ऊपर लगाएंगे सिलाई और अभी इसको फोल्ड करेंगे और यहाँ पे सिलाई के साथ इसको करेंगे कंप्लीट। तो सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कर देंगे हम कट। उसके बाद हमें अपने ब्लाउज़ में अपनी स्लीव्स को ऐसे चेक करना है। स्लीव्स हमारी छोटी या बड़ी नहीं होनी चाहिए, इस चीज़ का हमें प्रॉपर ध्यान रखना है। तो देखिए स्लीव मेरी बिल्कुल बराबर है, इसलिए हम मेज़रमेंट के साथ इसको कट करते हैं। स्लीव छोटी या बड़ी नहीं होनी चाहिए। तो टी शर्ट फर्मे के साथ मैंने यहाँ पे अपनी स्लीव्स कट की है और फाइनल लुक में देखेंगे हम कि हमारे आर्म होल में यहाँ पे कोई क्रीज भी नहीं आएगी। और उसके बाद हम यहाँ पे इसको एंड तक स्टिच कर देंगे। स्टिच करने के बाद हम करेंगे अपनी स्लीव्स, ये देखिए एंड तक हमारी स्लीव बिल्कुल बराबर आ गई है। उसके बाद हम इसको करेंगे इंटरलॉक। इंटरलॉक करने के बाद इसको अच्छे से हमें करना है प्रेस। और उसके बाद यहाँ पे अगर अपने half one and half inch का मार्जिन ऐड किया है तो यहाँ पे वन एंड हाफ का निशान लगाएंगे। टू इंच का निश मार्जिन लिया है तो टू इंच में निशान लगा के इसको साइड फिटिंग कर देंगे हम यहाँ पे। और ऐसे ही मैं दूसरी तरफ से भी इसको साइड फिटिंग कर दूंगी। फिटिंग करने के बाद अगर आपके कोई डाउट्स हैं सो गाइज मुझे कमेंट्स करें। और यहाँ पे हम अपना देखेंगे फाइनल लुक। और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और बताएं कि आपको मेरा ये ब्लाउज़ कैसा लगा, कैसी आपको फिटिंग लगी। और any doubts guys so you comment me. और मुझे अगर आपको शोल्डर माइनस चार्ट चाहिए तो आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, नंबर आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है। एंड मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.